IFET इंडिया के नौवे संस्क्राण का मुंबई के गोरेगाउं स्तित बॉंबे एक्जिविशन सेंटर में शुभारम हुआ। IFET इंडिया की ये प्रदशनी 28-30 अक्टोबर 2022 तक चलेगी। इस मेला में उत्कुष्ट प्रबंदन और अपसिष्ट ज्रल प्रशोधन के समाधानों एवं इस सेक्टर में उभर रहे प्रचलनों उपर चल्चा करने का एक अनूठा उसर उपलब कराया गया। IFET इंडिया जल, सीवेज, ठोस, अपसिष्ट और पुन चक्रन टेक्नलोजी के लिए देश के प्रमुख वेपारी प्रशनी है। इस शो के भव्य उद्गाटन समारों में महत्पूर्ण परद्रिकाओरियों ने उपस्तिती दर्श करवाई। इस साल के संस्क्रेण में 22 देशों के 250 से जारा एक्जिबिटर्स ने भाग लिया। देखी, RFAR India काiez ninth edition है और ये इंदिया कास्चो है वैवायमेंट्न टेक्नोलोजेवाजीज को लेखेंगे। अंवायमेंट यह मतलब है कि पानी और पानी की प्रोससिंग, वेस्वाटर की प्रोससिंग, सॉलिद वेस्ट की प्रोससिंग. तो जितने भी environment related topics हैं, उस पे क्या technologies involved हैं, कुन चीजों को improve करने के लिए उस चीज की exhibition है। इसमें 22 countries से लोग हूं, 200 companies participate कर थी, बहुत बड़े नंबर में international companies वापिस आई हैं इंडिया में 2019 के बाद, क्योंकि ये exhibition थीन साल के बाद हो रहा है। और करीब करीब साथ ये आठ कॉंसल जर्मर्रेशन में थे, फ्रॉम जर्मनी, नौर्वे, फ्रॉम स्विजर लैंड, फ्रॉम पोलेंड, और ये बहुत स्ट्रॉंग रिस्पॉंस है, किसी भी country के विए, कि बाहर की इतनी countries, exhibition में आके, देखना चाती है कि इंडिया क्या कर रह क्या है कि हमारी problem भी उतनी बड़ी है, करता कि इस तरह से support करना है कि विजन को set करना, गवर्मेंट अपना काम कर दिया, विजन सेट करके, कि हम लोग को हर जल योचना जो है, जो जल शक्ती एक ministry बन गई है, तो इससे पता लगता है, इससे worldwide industry को message मिलता है कि गवर्मेंट कि जो है कितना सीरियस है पानी जैसे topic को लेकर के, pollution जैसे topic को लेकर के, air pollution को, solid waste एक बहुत बड़ा इशू है, डेली ऐसी states में, जहां पे, you know, we have mountains of solid waste coming up, उन सारे problems को fix करने के लिए, इहां पे solutions अवेलेवर्य है, उन solutions को सही लोगों तक लेके जाना हमारा काम है, जहां एक्ष आपलाई साहिए और दिमांड साहिए, प्रॉबलम साहिए और solution साहिए, इंगो कैसे मिलाएं, तो गो हम E-POP के तूर करते हैं, जहां पे बहुत फायदा होगा है, तो बहुत फायदा होगा है, आज की रेट में अभी हम आपके सुना होगा, जो pond man है, वो क्या करते हैं, कि भी जहां पे बी खुडा होजाता है, एक खुड़ा इसको क्लीं करके वहां, पॉंट्स को रिस्टार्ट कर देते हैं, तालाब को जिन्दा कर देते हैं, अब इसको करने के लिए, अभी सक्थ हम क्या करते हैं हम हातों को यूज कर रहे थे, हम इंस्टुमेंट को यूज कर हैं जहां पर आपको मशीन को एक बार मोग करना है और तालाग जिन्दा हो रहाएगा यह पहले नहीं था हमारे पास अभी है उसी तरीके से एयर सेलूशन को लेकर दी हमने एक और टेक्नोलोजी डिस्प्ले किती हैं यहां पर एयर टू वाटर कि आप हवा में से पानी सक करके पीने वाला पानी बना सकते हो बहुत कम ताहिंगे तो वर्ल्ड की जितनी इमर्जिंग टेक्नोलोजी हैं जो जो दुनिया में चल रहा है वो हमने हाँ फे लागे डिस्पले कर दिया है हमारी उम्मेधे है अगले दस-तीन दिन में है यहां पे 10,000 लोग भिसिट करेंगे और 10,000 लोग इंड मेंडस्ट्री के हैं यह 10,000 लोग यहां से शलीशन लेकर वापस इंडस्ट्री में जाएंगे और जब यह सलूशन इंडस्ट्री में लाएंगे, इंडस्ट्री आपमेटिकली आगे बड़ेगा ठेक है? यह बहुत सारे लोग हैं जो ग्राउंड पे काम कर रहे हैं लेकिन अगर टेकनलोजी और मसीनरी जो उनके काम में सायोग कर दें तो उनका काम कही कुना जाद अच्छा और हो सकता है I mean their efficiency and their result can be improved So this exhibition is very may be very helpful for these type of pupils Even for me, क्योंकि हम भी जब तलाब करते हैं तो we need lots of machines और कही बार ऐसा होता है कि हमको दो साल बार मसीन का पता चलता है कि आर यार दो साल पहले जो काम किया ता क्योंकि हमारे गाओं और देहाथ तक अभी machines और टेक्नलोजी पहुंची नहीं है आज भी बहुत सारी आप न्यूज पढ़ते हैं कि नाला साफ करते टाइम हमारे मजदूर भाहियों की मौत हो जाती है Because of gas वहां से रिलीज होती है और वह harmful gases बहुत सारे लोगों की साल बर जान ले लेती है तो इस तरह की machines जो पानी को ट्रीट करने है या ड्रेन को ट्रीट करने में clean करने में हमारी हेल्प कर सकती है तो हम clean करने के लावा बहुत सारी जान सब्चा सकते हैं सरकारी एजेंसिया जो है, जैसे में मुंबई में है, ब्यम्सी है, यह सरकारी दंगाइट को साफ़ करने के लिए चलाने, किक तक आरगर साफिक हो रहा है, आपके साथ की कि आपके रूलर अरिया में आपके पाफ करेंगे हैं? हर साल बहुत सारे ओर्डर आते हैं, चाहिए वो गवर्मेंट के हो या ओनरेबल NGT या ओनरेबल High Court, Supreme Court के हो, बट वो ग्राउंड तक आते आते हैं, कहीं न कहीं वो बहुत सारे इधर उदर गूल जाते हैं, उसके लिए ज़रूर है कि हमारे पास जो मुझे खुद महसूस हो हमें लगता है कि जो नीचे वाले अधिकारी है या गवर्मेंट की फोर्स है वो ओल राउंडर है, वो अभी रिवेन्य डिपार्टमेंट का भी काम सौल कर लेंगे, वो पॉलूशन कंट्रोल बोर्ड भी देख लेंगे, वो यह भी कर लेंगे, लेकिन सब के पास सारी स्कि जो पॉलूशन जो अमरज शरोगर योजना इस बार माने ने परदान मंतरी जी ने लॉंच की थी, वासमार्च उससे वो सुरू हुआ था, तो उसमें बहुं सारे तलाबों को फिर से पुनर जीवित किया गया है, और लेकिन हम हमारे पास इंडिया में मुक्त है, उसमें ब उतनी अब जमीन की बहुत कीमत है कि हम नए तलाब बनाएं, तो अब हम गलती क्या करते हैं कि हम नए तलाब बनाने की कोशिस करते हैं और जब तक पुराने वो डंपिंग यार्ट्स बन चुके होते हैं, तो I also suggested to the Ministry of Jal Sakti and the Consent Government Departments की जो पुराने तलाब है, अगर उनी क को हम रिवाइब कर लें तो हमारा जो भी वाटर क्राइसिस है या ग्राउंड वाटर की जो फर्कुलेशन उतना कम हो गया या एक्स्ट्रेक्शन जो उतना ज्यादा हो गया उसको हम सेव कर समके